honda livo के बारे में आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि honda livo में आपको आने वाले कुछ मंथ में क्या क्या अपडेट वगैरह मिल जाएंगे। तो चलो शुरू करते हैं वीडियो को। तो इस साल जो है भाई जो भी गाड़ियों को लॉन्च होना था वो लॉन्च हो चुकी हैं। अब जो है लॉन्च होंगी गाड़ियां अगले साल के शुरुआत में, जिसमें कि आपको होंडा की livo भी मिलेगी, जिसमें कि आपको काफ़ी नए Changes मिलेंगे। जैसे कि होंडा का जो livo है, इसका जो हेडलाइट है उसमें आपको कोई भी डीआरएल नहीं मिलता है। तो गाड़ी में जो है अब आपको एलईडी के डीआरएल भी देखने को मिल जाएंगे। साथ ही गाड़ी का जो होगा हेडलाइट वो भी आपको मिलेगा फुली एलईडी का, लेकिन जो होगा टेल लाइट और जो होगा इंडिकेटर ये आपको सेम मिलेगा अभी वाला हेलोजन का। और गाड़ी का जो होगा मीटर कंसोल वो आपको आने वाले कुछ मंथ में मिल जाएगा फुली डिजिटल, जिसमें कि आप अपना मोबाइल फ़ोन भी कनेक्ट कर पाओगे। और साथ ही आपको ब्रांड प्रोवाइड कराएगा गाड़ी में मोबाइल चार्जिंग पोर्ट। बाकी गाड़ी का जो फेयरिंग है उसमें आपको Changes मिलेंगे। ये गाड़ी जो है तब और भी ज़्यादा मस्कुलर हो जाएगी, क्योंकि इसका जो इंजन है वो आपको तब मिलेगा 125 सीसी का। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, इसमें आपको इंजन मिलने वाला है 125 सीसी का। तो ऐसे में गाड़ी का जो साइज है वो आपको बल्कि और हैवी मिल जाएगा। गाड़ी के जो होंगे टैंक फ्लैप, टैंक काउल जिसे आप बोलते हैं, वो आपको और भी ज़्यादा शार्पनेस के साथ मिलेगा। और भाई वहाँ पे आपको होंडा का लोगो मिलेगा थ्री डी में क्रोम फिनिश्ड। बाकी भाई जो टैंक है वहाँ पे आपको ब्रांडिंग मिल जाएगी livo वगैरह की, और इसकी जो फेयरिंग होगी उसका जो शेप होगा उसमें भी आपको मिलेगा बहुत ज़्यादा चेंज। साथ ही भाई इसमें आपको जो है आने वाले टाइम में इंजन काउल भी ब्रांड ऑफर करे। भाई इसमें अभी आपको कोई भी काउल वगैरह नहीं मिलता है इंजन में, तो आपको काउल भी देखने को मिल जाएगा। बाकी इसमें भाई को जो है फ्रंट में मिल जाता है टेलीस्कोपिक का फॉर्क, पीछे आपको मिलता है ट्विन शॉक एब्जॉर्बर। तो इसमें आपको कोई भी Changes नहीं मिलने वाले हैं। और इसका भाई जो होगा डायमेंशन, जो होगा वेट ना, उसमें आपको बहुत ज़्यादा मिल जाएगा चेंज। भाई फ्रंट में आपको गाड़ी में मिल जाएगी डिस्क, पीछे आपको मिल जाएगा ड्रम, और भाई आगे आपको ऑप्शनल मिलेगा डिस्क का ऑप्शन। और जो एबीएस है इसका भाई चांस कम लग रहा है। गाड़ी का भाई जो इंजन है ये अभी आपको मिलता है 110 सीसी का, तो भाई आने वाले कुछ मंथ में आपको 125 सीसी का इंजन मिलेगा। जो भाई इंजन आपको मिलता है होंडा की एसपी में, वही इंजन आपको इस गाड़ी में देखने को मिल जाएगा। और भाई जो होगी पावर फिगर वो भी आपको लगभग सेम ही मिलेगी। आपको भाई बहुत ही हल्का सा पॉइंट में डिफरेंस देखने को मिल सकता है आगे पीछे।
बाकी आपको भाई बिल्कुल सेम मिलेगा, बस आपको मिल जाएगा गाड़ी में साइलेंट स्टार्ट का फीचर। और इसका भाई जो होगा टायर वो आपको मिल जाएगा थोड़ा सा वाइडर। भाई होंडा अपनी गाड़ियों में टायर बहुत देता है पतले, ताकि माइलेज अच्छा दे, लेकिन फिर भी आपको भाई फ्रंट में मिल जाएगा 90 एम एम का टायर और भाई पीछे आपको मिल सकता है 100 एम एम का टायर, जो कि भाई आपको मिलेगा ट्यूबलेस टायर के साथ। और इसके जो होंगे अलॉय वो आपको मिलेंगे वही पुराने वाले शेप में जो आपको मिल जाते हैं। बाकी भाई फ्रंट में आपको मिल जाएगी 240 एम एम की डिस्क, पीछे आपको मिलेगा 130 एम एम का ड्रम। और भाई गाड़ी जो है आपको बिल्कुल ही नए कलर्स और बिल्कुल ही नए ग्राफिक के साथ देखने को मिल जाएगी। और होंडा जो है भाई इस गाड़ी को लॉन्च कर सकता है आने वाले नेक्स्ट ईयर के 4 मंथ में। तो भाई आप लोग चाहो तो आने वाली जो नई होंडा लीवो है ना, इसका आप वेट कर सकते हो। और इसका भाई जो होगा प्राइस, उसमें आपको मिल जाएगा डिफरेंस लगभग सात हज़ार रुपये से लेके दस हज़ार रुपये तक का। और भाई ये गाड़ी अभी मिल जाती है आपको डिस्क ब्रेक के साथ अस्सी हज़ार रुपये की एक्स शोरूम। तो भाई प्राइस में आप दस हज़ार एक्स्ट्रा मान लो, तो प्राइस भाई आप यही मान के चलो। तो भाई जो गाड़ी है ना इसका आप लोग वेट कर सकते हो। और जो वीडियो है ना भाई इसे कर दो लाइक, और जो चैनल है साथ ही आप इसे भी कर लो सब्सक्राइब। तो भाई मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।